अगर सक्सेस्फुल बनना है तो इस क्वाड्रेंट को इंपॉर्टेंट्स देना बंद करते हैं तो यह बहुत सारी कंप्लेंस आती हैं हमारी लाइफ में कि भाईय मुझे टाइम मैनेज नहीं हो पाता है भाईय मुझे अपना जरूरी काम करना तो है लेकिन कुछ ऐसे काम आ जाते हैं जिनकी वज़े से मैं अपना जो में जो जरूरी काम है वो नहीं कर पाता या शायद जो अपना काम है मैं करते करते जो दूसरा काम है उसमें मैं खो जाता हूँ जिसमें जो मेरा इंपॉर्टेंट काम है वो नहीं हो पाता तो इस particular वीडियो में के ऐसे effective way के बारे में बात करेंगे जो successful person, जो highly successful person है वो इसी तरीके को अपनाते हैं अपनी time को manage करने के लिए यार कहीं न कहीं हर इंसान अपनी life में busy है आप student हो, आप teacher हो, आप job कर रहे हो, आप कुछ भी हो कहीं न कहीं आपको time manage करने में problem आती होगी या आपका जो important work है वो कहीं खो जाता होगा और जो ऐसा काम है, जो important नहीं है आप उसे करने लग जाते हो तो इस particular वीडियो में मैं आपको एक ऐसा effective तरीका बताऊंगा जिसको मैंने नाम दिया है quadrant method अब इस quadrant method में है क्या मैं पूरी चीज़े बात करूँगा वीडियो को पूरा देखना चलो, अब सबसे पहले मैंने क्या किया है कि जैसे ही हमारा week start होता है जैसे ही जो week का first day होता है Sunday अब हम Sunday को क्या करेंगे हम एक A4 size का paper लेंगे और उस A4 size में हम ऐसी matrix बनाएंगे 2 by 2 का matrix बना लेंगे अब करना क्या है एक column में हम लिखेंगे उपर urgent इस तरफ लिखेंगे हम not urgent एक column में इधर इधर से हम लिखेंगे important और इधर हम लिखेंगे not important अब करना क्या है चलो मैं इसको नाम दे देता हूँ एकना बहुत informative video है आपको बहुत कुछ दे के जाने वाली है चलो अब जो ये वाला जो हमारा first quadrant है जिसमें हम उन चीजों को रखेंगे जो इस पूरे हपते करना urgent भी है और important भी है अगर हमने ये काम नहीं किया तो हमारे साथ कुछ न कुछ बुरा हो जाएगा तो जैसे कुछ भी हो सकता है आपका urgent और important वाले कॉलम में आप वो काम लिखोगे जो आपको इस हपते करने ही करने है जैसे हो सकता है आप online classes ले रहे हो आप online classes ले रहे हो आप इस वाले कॉलम में वो पूरी लिस्ट बनाओगे जो इस हपते आपको करना ही करना है किसी भी कीमत पर आप छोड़ोगे नहीं सकते चलो दूसरा हो सकता है आपको self study करने की आदत हो तो आप self study करोगे भाई ये urgent भी है और ये important भी है क्यों क्योंकि online classes अगर नहीं लूँगा तो मेरा syllabus पीछे हो जाएगा अगर हम self study नहीं करेंगे तो हमें चीजे समझ में नहीं आएंगी तो ये दोनों काम आपके लिए urgent भी है important भी है कुछ और भी काम हो सकता है जैसे किसी का call आता हो और बहुत urgent है और important भी है तो आप हो सकता है लिख लो आप कुछ भी लिख लो जो आपको इस हपते important है करना और वो काम urgent भी है चलो हमने लिख दिया यहाँ पर तीन चीजे हमने लिख दी कि मुझे इस हपते online class लेना है हमें self study करनी है और अगर कुछ urgent calls आगे अपने दोस्तों के अपने parents के या किसी relatives के तो मैं वो attend करूँगा ठीक है अब जो दूसरा quadrant है जिसमें हम वो काम लिखेंगे जो important तो है कभी ना कभी तो करना है लेकिन अभी नहीं करना है जो अभी urgent नहीं है चलो जैसे हम इसमें कुछ लिख लेते हैं कि exercise करना exercise करना हमारे लिए important तो है क्योंकि नहीं करेंगे तो भाई हमारा health खराब होगा ठीक है तो ये काम important है लेकिन इतना urgent नहीं है कि मैं इसे अभी करूँ समझ पा रहे हो feel कर पा रहे हो कि नहीं चलो आप यूटूबर हो कुछ ना कुछ एक इंसान का पैसन होता है जिसे आपको carry forward करना होता है ठीक है तो आप उसको not urgent लेकिन important वाले column में डाल सकते हो जैसे मैंने लिख दिया जो मेरा पेसा है teaching का vocation vocation का मतलब क्या होता है पेसा ठीक है तो इस वाले column में exercises लिख दी हमने vocation लिख दिया हमने और भी ऐसे काम जैसे हमारी planning हो गई किसी चीज की हमारे life की planning हो गई हमारे आगे की studies की planning हो गई जो आपके लिए अभी तो urgent नहीं है लेकिन आप कभी ना कभी इसके बारे में सोचोगे हमने दूसरे quadrant में वो रख दिया अब तीसरे quadrant में हम वो चीजे लिखेंगे जो हमारे लिए urgently आ जाती है लेकिन important नहीं है जैसे हो सकता है आपके लिए calls आ जाए girlfriend का call आ जाए दोस्तों का call आ जाए जो आपके लिए क्या है important नहीं है लेकिन भाई urgently आ गया है कुछ हो सकता है ऐसे कह सकते हो कि कुछ notifications आ जाए आपके phone में notifications ठीक है और हो सकता है कुछ interruptions हो जो आप पढ़ते रहो और वो urgently ये interruptions आपके पढ़ाई में दखल दे दे जैसे कुछ calls हो जाते हैं जो हमें उठाने पढ़ जाते हैं लेकिन important नहीं होते हैं कुछ ऐसे phone के notifications हम पढ़ते रहते हैं पिंग पिंग notification बसता है जो हमारे लिए urgent तो है लेकिन important नहीं है हमें वो काम नहीं करना चाहिए लेकिन हम फिर भी कर लेते हैं अब चौते वाले quadrant में हम वो चीजे लिखेंगे जो इस पूरे हपते ना तो हमारे लिए urgent है ना तो important है जैसे हो सकता है आपका PUBG खेलना हो सकता है भाई आज के generation की तो PUBG खेलना urgent और important वाले column में डाल देते हो आप लोग लेकिन ऐसा नहीं होना चाहिए ठीक है चलो हो सकता है इसके अलामा कुछ आप time wasters काम करते हो आप दोस्तों के साथ गपसप करते हो आप बाहर गूमने जाते हो ठीक है तो उसको not urgent और not important वाले column में डाल दो हो सकता है आपका कोई busy work हो कोई भी काम हो सकता है जो ना तो urgent है ना तो important हो ठीक है तो अब जब आपने ये चार column बना लिये और इन चार column में आपने वो सारे काम लिख दिये जो आपको इस हपते करने है अब क्या करना है आप देखो कि जो column urgent है और important भी है ये आप automatically करोगे ना चाहते हुए भी करोगे क्योंकि भाई teacher से मार पड़ेगी parents से मार पड़ेगी जब online classes नहीं लेंगे हम self study नहीं करेंगे तो हम calls नहीं उठाएंगे तो लोग कहेंगे घमंडी हो ठीक है ये इस quadrant में जो पहले quadrant में जितनी चीजें है वो हमारे लिए urgent भी है important भी है तो ये तो हमें करना ही करना है got it अब जो दूसरा column आता है ये आपके लिए most important column होता है क्यों होता है भीया अब देखो यार exercise करना हो या हमारे खुद के जो future की बात हो जो भी हम काम कर रहे हो वो काम की बात हो या planning की बात हो हो सकता है कि ये अभी करना जरूरी ना हो लेकिन important तो है जिसे आपको दिन का जो 10% हिस्सा है वो आपको इसमें देना ही देना है अगर आप अपनी life में improve करना चाहते हो अब रही बात third और fourth column की तो भाई एक suggestion मानो कि अगर successful बनना है तो इस quadrant को importance देना बंद कर दो जी हाँ इस quadrant को importance देना बंद कर दो अगर successful बनना चाहते हो तो तो समझ में आया ये इतना effective तरीका है यार कि मैं खुद implement करता हूँ और जो चीजे मुझे practical लगती है वही चीजे मैं आपको carry forward करता हूँ तो I hope आपको ये पूरा वीडियो कुछ informative लगा होगा आपने हमारी वीडियो से कुछ ना कुछ तो जरूर सीखा होगा ऐसी ही वीडियो लगातार बाने के लिए हमारी चैनल Educational Highs को search करिए subscribe करिए और bell icon को जरूर प्रेस कर दीजे ताकि हमारी notifications वीडियो के आपको तुरंद मिल जाए मिलते हैं अपने अगली वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद